तो नमस्कार किसान भाईयों मैं खड़ा हूँ अभी ग्राम गुम्त्रा में यहां पर संजेर अग्वंसी जी के प्लाट में मैं खड़ा हूँ और यहां पर यह जो गहू है यह नेशनल स्वीट्स का 444 है जैसे कि आप देख रहे हैं गहू बहुत ही जोड़ार लगा हुआ है और गहू को लगभाग यहां पर बाले यहां पर आ गई है और यह इसका जो चड़ा हम दिखाएंगे आपको अभी किसानों को तो यह बहुत ही बहतरीन तरीके से गहू लगा हुआ है किसान भी इससे संतुष्ट है किसान का कहना है कि 100% इसका जमनेशन आया है और यह गहू को यहां लगा हुआ था यह ग्यहू के एक चड़े की विसेष्टा है कि यह चीदा गया है इसकी हाइट कम यह गिरता नहीं है और इसका तना आप देख सकते हैं बहुत ही है इसके जड़तंत्र की हम बात करें तो यह देखो कितनी सारी इनने मट्टी जकड के रखा हुआ है पूरा जड़तंत्र इसका भारी यहां पर मजबूत है और यह जड़तंत्र मजबूत होने के कारण गिरता नहीं है हाइट कम आती है और लगभग इसका जो एवरेज है 25 से 30 कौंटल प्रती एकड़का आता है अभी जब इसकी थ्रेसिंग होगी किसान भाई इसकी थ्रेसिं सकते हैं जड़तंत्र बहुत ज़ादा के सकते हैं के सिक रखने माधर गेडा करें तो बहुत ही है इसका तणा देख रहा है वाले कि हम बात करें तो बाले इसमें निकलने वाली है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा लगभग बारा बाले इसमें आ रही है एक दाने में तो ये देख सकते हैं कि इसका एवरेज लगभग कितना आता है लगभग 25 से 30 कॉंटल इसका एवरेज आएगा मैं लली तरगवन सी फिल्ड ओफिसर चान खमरा बिच्छुआ